हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel mission with Aakash में। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस वीडियो में भारत के पर्वतों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की। दोस्तों अगर आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आपको भूगोल के इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ लेना होगा। सभी परीक्षाओं में इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों पर्वतों से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं हम आपके लिए इस वीडियो में लेकर आए हैं। आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखते हैं पहला क्वेश्चन, नंदा देवी शिखर स्थित है। ऑप्शंस देखिए, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए उत्तराखंड। नंदा देवी शिखर उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है। नीलगिरी, डोडाबेट्टा, महेंद्रगिरी, अनाईमुडी। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी अनाईमुडी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थल रूप को सभ्यता का पालना कहा जाता है? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। ऑप्शन है पर्वत, पहाड़, मैदान, पठार। सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी मैदान। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। हिमालय पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, सिक्किम। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। हिमालय पर्वत श्रेणी उत्तर प्रदेश का हिस्सा नहीं है। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। अरावली पहाड़ियाँ, सतपुड़ा पहाड़ियाँ, विंध्य पर्वत, राजमहल पहाड़ियाँ। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सतपुड़ा पहाड़ियाँ। अगला क्वेश्चन, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। अन्नपूर्णा, कंचनजंगा, एवरेस्ट, नामचा बारवा। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, नामचा बारवा। देखते हैं आगे। गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? इसमें देखेंगे गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, राजस्थान। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत है। इसमें आपको बताना है उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत है सतपुड़ा पर्वत, अरावली पर्वत, हिंदुकुश पर्वत, विंध्याचल पर्वत। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अरावली पर्वत। दोस्तों अगर आपको वीडियो के प्रश्न अच्छे लग रहे हो तो वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं आगे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। केटू पर्वत के बाद भारत में निम्नलिखित में से कौन द्वितीय सर्वोच्च पर्वत शिखर है? केटू के बाद कौन सा है दोस्तों? नंदा देवी, कंचनजंगा, कामेत, अरावली पर्वत। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, कंचनजंगा। केटू पर्वत के बाद भारत में कंचनजंगा द्वितीय सर्वोच्च पर्वत शिखर है। देखते हैं आगे। गिरनार पहाड़ी कहाँ स्थित है? राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, बिहार। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, गुजरात। अगला क्वेश्चन है, हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, असम। इसमें आपको बताना है कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, सिक्किम।
चलिए देखते हैं आगे। भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? Kanchenjunga, Nanda Devi, Everest, Godwin Austen. Bharat की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, गुडविन ऑस्टिन। दोस्तों सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, सभी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। भारत की उत्तर सीमा पर स्थित पर्वत है मैकाल, नीलगिरी, हिमा-, हिमालय, अरावली। भारत की उत्तर सीमा पर स्थित पर्वत है, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, हिमालय। अगला क्वेश्चन, विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत हिस्सा मैदानों में निवास करता है? पचास प्रतिशत, इकहत्तर प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत या नब्बे प्रतिशत? विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत हिस्सा मैदानों में निवास करता है? इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, नब्बे प्रतिशत। सो फ्रेंड्स, ये थे भारत के पर्वतों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करिएगा। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम प्रतिदिन ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो लेके आते हैं। और दोस्तों बेल आइकन दबा दीजिएगा, इससे हमारी कोई भी वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों अगर आपको वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस नंबर पर संपर्क करिए, हम आपको पीडीएफ उपलब्ध करा देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।